एक्ट्रिस कंगना रनौत और रितिक रौशन के कॉंट्रोवर्सी में एक नया चाप्टर जुड़ गया है एक इंट्वियो में कंगना ने रितिक पर कुछ और आरोप लगाए है कंगना ने कहा कि जब सारा विवाद हुआ था तब रितिक इंडेस्ट्रि में सबके पास चा कर अपना दुखरो रहे थे सबसे मेरा करियर खराब करने के लिए कह रहे थे और लोग मुझे फोन करके कह रहे थे कि रितिक ने तुम्हारे खिलाफ हमें सब्वूत भी दिखाए है इन सब के बाद लोगों ने मेरी राय जाननी चाहिए पर मैंने सब को कह दिया कि आप लोगों को इन सब से कोई मतलब नहीं होना चाहिए कंग्डा ने कहा कि मुझे खुलयाम धंकी भी दी गई कि सब के सामने मुझे एक्सपोज भी करेंगे पर मुझे पता था कि उनके पास ऐसा कुछ नहीं है ये लोग सिर्फ धंकी दे सकते हैं फिल्म इंडस्ट्री में अगर दोस्त बनाएंगे तो मामला कहीं न कहीं कॉम्लिकेटड हो जाएगा इंडस्ट्री में आप जिनके साथ काम कर रहे हैं अगर वो सफल हो जाएंगे तो आपको अबोइट करने लगेंगे ऐसे में इंसानी जजबात आगे आ ही जाता है और इनके साथ चीज़ें और भी करवी होने लगती हैं काम के दौरान इंसान निर्धारित नहीं कर पाता कि क्या सही है और क्या गलत रोमैंटिक रिलेशनशिप के साथ भी ऐसा ही होता है